A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ और बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। एक्चुअली यहाँ पर तीन नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस तीन नोटिफिकेशन से पहले तीन और नोटिफिकेशन भी जारी किए गए हैं। मैं इन सब का ब्यौरा लिख कर रख रहा हूँ, आप भी लिख के रखिए। कौन कौन सी वैकेंसी कब आ रही है इसके बारे में सारा डिटेल। हो सकता है कि ये वैकेंसी आज नहीं, अगले आने वाले साल दो साल के बाद भी ली जाए, तो इसके बारे में आप कम से कम अपडेट रहेंगे। दोस्तों यहाँ पे कुछ दिन पहले मैंने आपको एक एडवर्टाइजमेंट संख्या जी हाँ तेरह, चौदह और पंद्रह के बारे में अपडेट दिया था, जहाँ पे कुछ प्रोफेसर्स की वैकेंसी निकाली गई थी, प्रिंसिपल और एचओडीज़ की वैकेंसीज बताई गई थी। अब यहाँ पे बीपीएससी ने जारी किया है तीन और नए नोटिफिकेशन। ये नए नोटिफिकेशन है दोस्तों आपके प्रोफेसर्स को लेकर, जी हाँ हर कॉलेज के लिए, जो भी पॉलिटेक्निक या इंजीनियरिंग कॉलेज में बिहार के लिए यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं वो छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। सोलह, सत्रह और अठारह एडवर्टाइजमेंट संख्या है दो हज़ार बीस का। तो इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये सारा डिटेल आपको बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे आते हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल के आइकन को दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। थोड़ी देर पहले मैंने एक और वैकेंसी का अपडेट दिया था जो कि आप तक नोटिफिकेशन ही नहीं गया था, लेकिन मैंने इसको टेलीग्राम पे शेयर कर दिया था ताकि आपको ये नोटिफिकेशन मिल सके और आप तक ये सारी चीज़ें पहुंच सके। लेकिन आप लोगों ने देखा नहीं है, इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। और बिहार के और भी अदर वैकेंसीज को लेकर जो भी अपडेट है मैं आपके चैनल के, अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करता हूं। टेलीग्राम कैसे डाउनलोड करना है तो देखिए टेलीग्राम एप्लीकेशन है, पहले प्ले स्टोर से उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और आप अबाउट में जाएंगे चैनल के, हमारे चैनल के जैसी अबाउट में जाएंगे वहाँ पर आपको नीचे टेलीग्राम का लिंक दिख जाएगा। टेलीग्राम पर जाइएगा और आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं। आप हमें व्हाट्सअप, फेसबुक पे भी यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों लेकर चलते हैं आपको एक ऑफिशियल यहाँ पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, और मैं किसी एक का नोटिफिकेशन डाउनलोड करता हूँ। सपोज मान लीजिए कंप्यूटर साइंस में भी यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है professor बनने के लिए, तो क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है यहाँ पे मैं इसके नोटिफिकेशन को ही डाउनलोड कर लेता हूँ और आपके लिए यहाँ पे निकाल कर यहाँ पे इसका सारा डिटेल देता हूँ। और ये सेम क्राइटेरिया आपको तीनों ही वैकेंसीज के लिए है, लेकिन डिसिप्लिन यहाँ पे अलग-अलग है। जैसे कि ये वैकेंसी है आपका इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स जो कि ईसी डिपार्टमेंट से हैं छात्र, उनके लिए, और ये है केमिस्ट्री से जिन्होंने ग्रेजुएशन किया अपना, ठीक है, उनके लिए है। तो जो भी छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे उनके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये मैं आपको यहाँ से दिखला देना चाहता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है यहाँ पे आपके लिए, ये आप देख सकते हैं। कंप्यूटर साइंस के छात्रों के लिए यहाँ बता दें कि टोटल वैकेंसी बारह है। ऐसे ही हर डिपार्टमेंट में कुछ कुछ वैकेंसीज निकाली गई हैं, जो कि ये प्रोफेसर्स की वैकेंसी है दोस्तों, और इसके लिए आप भी आवेदन कर सकते हैं अगर आपने, जी हाँ, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में पीएचडी डिग्री या फिर कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग कर रखा है और स्नातक के साथ साथ यहाँ पर आप प्रथम श्रेणी से आवेदन कर, मतलब कि पास आउट हैं। पीएचडी अगर आपने कर रखा है तो ठीक है, और साथ साथ इंजीनियरिंग में फर्स्ट क्लास का डिग्री होना चाहिए और आपका या तो मास्टर डिग्री होना चाहिए कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में। यानी कि सिंपल सी बात है कि आपका यहाँ पे इंजीनियरिंग और पीएचडी तो अनिवार्य है जी, है पीएचडी अनिवार्य है, पीएचडी होना चाहिए आपका कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में। या अगर आपने मास्टर्स किया है तो फर्स्ट डिवीजन की जरूरत नहीं है, या कंप्यूटर साइंस में अगर आपने एमई या एमटेक किया है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दस साल का यहाँ पे अनुभव मांगा गया है, जिसमें कि तीन साल का अनुभव आपका एसोसिएट professor का होना चाहिए। दस साल में तीन साल का एसोसिएट professor का आपका क्या होना चाहिए, तो एक्सपीरियंस होना चाहिए। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। जो भी professor के लिए आवेदन करेंगे छात्र, वो शिक्षण, शोध या फिर उद्योग में सह प्राध्यापक वेतन पर यहाँ पे थर्टीन ए वन के लिए आपको यहाँ पे मान्य दिया गया होगा, तभी आप इसके लिए आवेदन कीजिएगा। यानी कि यह सैलरी आप पा रहे होंगे तभी आप इसके लिए आवेदन करेंगे। जो छात्र यहाँ पे प्रोन्नति यानी कि जो प्रमोशन लेकर यहाँ पे S C C I journal U G C या फिर अभातशिप अनुमोदित, जिसे हम लोग कह रहे हैं दोस्तों यहाँ पे एसोसिएट प्रोफेशनल, जी हाँ professor की जरूरत है यहाँ पे, जो कि यूजीसी और एआईसीटी अप्रूव्ड है, जिनको यहाँ पे जॉब कर चुके हैं, एक्सपीरियंस है छात्र, वही आवेदन करेंगे। जाहिर सी बात है जो पीएचडी कर चुके रहते हैं उनको काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाता है। देखिए यहाँ पे जो भी छात्र डिस्टेंस से अपने इंजीनियरिंग किया है वो आवेदन नहीं करेंगे, उनका यहाँ पे मान्य नहीं रखा जाएगा और डिप्लोमा भी यहाँ पे मान्य नहीं रखा गया है। ठीक है, आपकी डिग्री होनी चाहिए बी में, बीटेक में या एम ई एम टेक में, और पीएचडी तो अनिवार्य रखा गया है। उम्र सीमा की बात कर ले तो बत्तीस वर्ष से कम उम्र नहीं होना चाहिए, ऊपर ही होना चाहिए, और आपको पैंसठ साल से भी यहाँ पे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एक, एक आठ दो हज़ार बीस जो है योग्यता के लिए यहाँ पे कट ऑफ डेट रखा गया है, आवेदन कर सकते हैं आप लोग। अब यहाँ पे चयन की जो प्रक्रिया होगी वो आपके सारे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किए जाएंगे और आपका जो मेरिट बनेगा वो आपके क्वालिफिकेशन, आपके एक्सपीरियंस और आपके जी हाँ पीएचडी के बेस पे बनेगा। जैसे कि मैक्सिमम टेन परसेंट का वेटेज आपका एम ई एम टेक या एम एस का रखा आपने कंप्यूटर साइंस में, देन उसका वेटेज बनेगा और टेन परसेंट का वेटेज बनेगा। पाँच परसेंट का वेटेज आपका बी बी टेक या आपने बी एस सी इंजीनियरिंग कर रखा है कंप्यूटर साइंस में तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन पीएचडी तो अनिवार्य है ये, जिसके लिए पाँच अंक आपको अलग से दिए जाएंगे। तो ये आपका वेटेज बनता है यहाँ से और चयन का आधार होगा ये प्रक्रिया पूरा। ये आप इसको चेक कर सकते हैं, जो भी लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे वो अच्छी तरीके से इसके बारे में सारा डिटेल जानते हैं और अपने अगर रिसर्च गाइडेंस भी काम किया है तो भी आप इसके लिए आवेदन कीजिएगा, यहाँ पे आपको कुछ प्रायोरिटी जो है वो मिल सकेगी। तो ये है आपका डिटेल पूरा कंप्यूटर साइंस को लेकर। दोस्तों इसके लिए अगर आप आवेदन करने चाहते हैं तो आवेदन जरूर कीजिएगा। आवेदन करने का शुल्क आपसे सौ रुपये लिया जा रहा है। जो एस सी एस टी छात्र हैं बिहार के उनको पच्चीस रुपये, जो कि अदर अगर स्टूडेंट हैं अदर स्टेट से तो उनको सौ रुपये चार्ज किए जाएंगे। आवेदन करने की तिथि चौदह अक्टूबर चौदह अगस्त से लेकर इकतीस अगस्त तक इसका भी है।
इसलिए ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इकतीस अगस्त से पहले आवेदन कर लीजिएगा और 4 सितंबर से पहले ऑनलाइन फॉर्म का फीस भी सबमिट कर लीजिएगा। 18 सितंबर से पहले आपको अपना सारा डॉक्यूमेंट्स जो है सेल्फ सेल्फ अटेस्ट करके डाक के द्वारा एक लिफाफे में बंद करके हार्ड कॉपी जो है आपको भेजना होगा इस पते पे, जो कि बीपीएससी का ऑफिशियल पता है यहाँ पे। दोस्तों वो ऊपर ही दिया गया है, मैं आपको बता देता हूँ अभी। और ये सारा डिटेल यहाँ से कंप्यूटर साइंस के लिए आवेदन करने के लिए बोला गया है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने इसके बारे में डिटेल दिया, आपको क्या करना है, इस पते पे सारा डॉक्यूमेंट्स आपको शेयर करना है। और ये एडवर्टाइजमेंट संख्या सत्रह दो हज़ार बीस का है, जिसके लिए आप आवेदन करेंगे कंप्यूटर साइंस के छात्र। दोस्तों अगर हम बात कर लें यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के लिए तो सेम, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी तो सेम क्राइटेरिया है यहाँ पे, इसके लिए भी ईसी वाले छात्रों के लिए भी। और जो भी छात्र यहाँ पे केमिस्ट्री से हैं, देखिएगा इसको मैं एक बार डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा यहाँ पे अलग है। और जो छात्र यहाँ केमिस्ट्री से हैं उनके लिए भी आवेदन करने के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो छात्र हैं ये टोटल सात वैकेंसी है यहाँ पे इनके लिए, ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये देख लीजिएगा यहाँ पे सात वैकेंसी है और इसके लिए भी सेम क्राइटेरिया है यहाँ पे उनका भी, लेकिन ब्रांच उनकी क्या होनी चाहिए तो electronics and electrical and electronics में होनी चाहिए। दस साल का एक्सपीरियंस यहाँ भी मांगा गया है, सेम है, पीएचडी आपका अनिवार्य है बोला गया है यहाँ पे दोस्तों, ये आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो भी छात्र देख सकते हैं ये कोटिवार पूरा पूरा का पूरा जो पैटर्न है ये बताया गया है, कितनी संख्याएं हैं यहाँ पे उनके लिए। वेतन की बात कर ले तो एक लाख चौवालीस हज़ार की वेतन सैलरी आपको मिल सकती है, लेवल फोर्टीन का, जी हाँ, आपको सैलरी पे स्केल दिया जाएगा यहाँ पे। बाकी चयन का आधार बिल्कुल सेम है, यहाँ पे वेटेज आपका उसी प्रकार से लिया जाएगा जैसे कंप्यूटर साइंस का मैंने आपको बताया है। दोस्तों बात कर लेते हैं एक और वैकेंसी की, तो ये है केमिस्ट्री के लिए जो वैकेंसी का अपडेट दिया गया है। जो छात्र केमिस्ट्री के लिए आवेदन करेंगे उनके लिए है आठ पोस्ट, तो सात, आठ और बारह ये पद हैं आपके, जी हाँ, जिसके लिए आप यहाँ आवेदन करेंगे। जो छात्र केमिस्ट्री के लिए आवेदन करेंगे उनके लिए भी पीएचडी अनिवार्य है, केमिस्ट्री में मास्टर डिग्री कर रखा है आपने तो आपके लिए अच्छा होगा यहाँ पे, जी हाँ। और दस वर्ष का अनु यहाँ अनुभव होना चाहिए, जिसमें कि तीन साल आपका एसोसिएट टीचर का भी एक्सपीरियंस अनिवार्य है। बाकी सारा क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है, चयन का आधार भी बिल्कुल सेम है। यहाँ पे जो भी छात्र आवेदन करने योग्य हैं वो आवेदन जरूर करेंगे। अगर आप लोग चाहते हैं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और ऐसे लोगों तक जो कि इसके लिए योग्य हैं, तो आप प्लीज़ शेयर कीजिएगा। आप किसी का भला कर सकते हैं इन सभी नोटिफिकेशन के जरिए शेयर करके। तो बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से ये जो वैकेंसी निकाली गई थी professor और एचओडी के लिए, मैंने आप तक शेयर किए हैं। टोटल छः वैकेंसी निकाली जा चुकी है, जी हाँ, छः एडवर्टाइजमेंट संख्या, जो कि मैंने सारा डिटेल आपको दिया है एक एक करके। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को। आपके लिए अगला वीडियो जल्दी लेकर आ रहे हैं।